नमस्कार दोस्तो बॉबी डिस्कवर्ड चैनल में आप लोग का स्वागत करता हूँ दोस्तो हम सभी लोग दूद तो जरूर पीते होंगे जो लोग गाओं में रहते हैं वो लोग ज़्यादतर गाइब हैंसका दूद पीते हैं और जो लोग सहर में रहते हैं वो लोग पैकेट का दूद पीते हैं पैकेट मतलब अमूल, गोवरधन, काफी सारे नाम है बट आप सभी ये तो जानते ही होंगे कि पैकेट वाले दूद से जादा गायब है, इसका दूद फाइदे मन होता है हमारे सरीर के लिए जी हाँ दोस्तों, लेकिन किया आपने कभी बखरी का दूद पीया है तो काफी सारे लोग बोलेंगे नहीं क्योंकि उनको मालूम ही नहीं है कि बखरी की दूद के फाइदे क्या क्या होता है लेकिन कुछ लोग हैं जो बखरी का दूद पीते हैं क्योंकि उनको बखरी के दूद के फाइदे मालूम है तो दोस्तों, अगर आप भी बखरी का दूद पीने की सोच रहे हैं तो सोचिये मत पी डालिये कि दोचार फाइदे बता देता हूँ दोस्तो पहले तो अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों में सेर जरूर कीजिए अगर आपको वीडियो अच्छी लगती है तो चलिए सुरू करते हैं वीडियो दोस्तो बखरी के दूद का सेवन करने से सरीर में मौजूद एसीड रहता है जो हमारे सरीर में वो आसानी से पज़ जाता है जी हाँ हमारे सरीर में जो एसीड रहता है जो एसिड हमाई सर्वी बनता है ना दोस्तों खाने के साथ में वो बकरी का दूद का सेवन करने से वो असानी से बच जाता है इसके अलावा दोस्तों किसी व्यक्ति को अगर उच्चे रखत चाप, कैंसर और मदूमे की समश्या है तो उसके इलाज में भी बकरी का दूद काफी कारगर सिद्ध होता है दोस्तों ये तो बकरी के दूद के मैंने आपको दो-तिन फाइदे बताए वैसे बकरी की दूद के और भी धेर सारे फाइदे हैं छोटे-छोटे जीसे मैं आपको अपनी अगली वीडियो में डिटेल में बताऊँगा बट अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं मैं मिलूँगा आपसे नेक्श वीडियो में ऐसी वीडियो के साथ में तब तक के लिए धन्यवाद